देखो यार, मुझे याद भी नहीं कि बॉलीवुड में आखिरी टाइम कौन सी एक ढंग की लव स्टोरी मूवी आई थी जिसको देखकर हमने एंजॉय करा था, हमें पसंद आई थी वो। जब से ऐसी ये ठरकीपंथी वाली मूवी आना चालू हुई ना, तब से रियल स्टोरी समझो बॉलीवुड से मानो गायब ही हो चुकी है। और ये पैसा कमाने के चक्कर में ऐसी ही झंडू जैसी मूवियाँ बनाते रहते हैं जो यार मतलब कुछ भी है। अब ऐसे में ही एक मूवी आई है phir aayi hasseen dillruba, जो कि सेकंड सीक्वल पार्ट है, जहां से स्टोरी खत्म हुई थी पहले पार्ट में, उसके आगे से ही चालू हुई है। इसके अंदर स्टोरी हमें देखने को मिलेगी रानी की और रिशु की, जो कि अपनी जिंदगी अच्छे से बिताने की कोशिश कर रहे होते हैं, छुप छुपाते छुपाते जी रहे होते हैं, लेकिन इनकी लाइफ में एक मोड़ आ जाता है और वो मोड़ है ना, इनके जो पिछले इन्होंने कांड करे थे उससे जुड़कर ही सामने आ जाता है। तो अब ये कैसे क्या होगा, जो इनकी जिंदगी अच्छी होने वाली थी वो तो बिल्कुल भी नहीं होती है। और एक और कहानी में एंट्री होती है अभिमन्यु की, जिसको प्यार हो जाता है रानी से। अब उसके बाद यार मैं क्या बोलूं, मतलब ये रानी और अभिमन्यु जितने सुनने में नाम इतने स्वीट लग रहे हैं ना, ये बिल्कुल भी स्वीट नहीं, बिल्कुल मतलब खत्म, मतलब बिल्कुल एकदम हरामी टाइप के इंसान है। देखो मुझे ऐसी मूवी देखना कतई पसंद नहीं, और अगर मूवी बना भी दी तो भाई देखने के लिए कुछ होना चाहिए। तो अगर आपको अच्छी लव स्टोरी मूवी देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है 5 लव स्टोरी मूवी का, भाई देख लो, मजा आ जाएगा। अब इसके अंदर लव स्टोरी तो चलो है ही नहीं, उसके बाद जो लस्ट वगैरह इन्होंने डाल रखी है उसमें भी ना तो एक राइटिंग ढंग की है, मतलब जो विक्रांत मैसी है वो इतना अच्छा कर सकते थे, लेकिन उनके लिए इन्होंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, मतलब कुछ भी बिल्कुल मजा नहीं आता है देख के। और जो अभिमन्यु उनका काम थोड़ा यहाँ पर अच्छा है, और जो haseen dillruba है वो हसीन तो है ही सही, जैसा कि आप सभी को पता है। अब ऊपर से इसके अंदर इतना सारा इलॉजिकल चीजें होती है, पुलिस तो सर मान लो पेंडुलम के जैसे लटकती ही रहती, मतलब कुछ है ही नहीं। जो होगा भाई पुलिस वालों को मानना पड़ेगा, जबकि पुलिस वालों को चीजें मनवानी पड़ती है, लेकिन पुलिस वालों को यहाँ पर माननी पड़ती है कुछ भी। मतलब आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, बिल्कुल भी मतलब नहीं है। बस मूवी के अंदर की जो सिनेमेटोग्राफी ना वो काफी अच्छी है, जो आपको देखने में कूल महसूस होती है, हीरो हीरोइन जब खड़े रहते हैं बढ़िया लगता है। अब इस मूवी के अंदर कुछ लस्ट वाले सीन है, लेकिन उससे पूरी की पूरी एडल्ट मूवी बिल्कुल नहीं हो जाती। आप देख सकते हो चाहो तो, लेकिन देखने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसमें इतना दम भी नहीं है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपने देखी मूवी तो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं।